हेलो फ्रेंड्स, आज हम मूंग की बरी बनाने वाले हैं। ये मूंग दाल की बरी बहुत ही आसानी से बन जाती है और बिल्कुल कम सामान में कम टाइम पर बनकर तैयार हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखें। इसकी सब्ज़ी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए इस बरी को बनाएंगे। इसको बनाने के लिए हमने एक केजी मूंग की दाल ले लिया है। ये छिलके वाली मूंग की दाल है। यदि आपके पास बिना छिलके वाली दाल हो तो वो ले लें। और एक चौथाई भाग हमने चना दाल ले लिया है। जैसे एक केजी हम यहाँ पर मूंग दाल ले रहे हैं तो इसी हिसाब से हम एक चौथाई भाग चना दाल ले लेंगे। दोनों को पानी में भिगो कर रख दिया है कम से कम चार से पाँच घंटे के लिए, ताकि अच्छे से ये पानी में भीग जाए। और जब ये पानी में भीग जाएगी तो दाल को हम धुल लेंगे। ये छिलके वाली दाल थी तो इसके छिलके हमने अलग कर लिए हैं और इसको हमने अच्छे से पीस लिया है। बिल्कुल बारीक पीसना है। चना दाल डालने से इसमें होता यह है कि हमारी मूंग दाल की बड़ी बहुत ही अच्छी सॉफ्ट बनती है, नहीं तो ये कड़ी बनेंगी यदि हम इसमें मूंग दाल के साथ यदि चना दाल नहीं मिलाएंगे तो। इसको हमने अच्छे से पीस लिया है। पीसते टाइम हमें इसमें पानी नहीं डालना है, आवश्यकता अनुसार ही हमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालना है। इसमें वन टेबल स्पून गरम मसाला मिला दिया, वन टेबल स्पून भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देंगे। इसमें हम स्वादानुसार लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। यदि आप लहसुन खाते हो तो लहसुन को भी इसमें पीस कर डाल सकते हैं, नहीं तो विदाउट लहसुन के भी अच्छी बनती है। अदरक लहसुन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें मिला सकते हैं यदि मिलाना चाहते हैं तो। इसको हमने अच्छे से फेंट लिया है। इसको अच्छे से फेंटना ज़रूरी है, हाथ से अच्छे से इसको फेंट लें। और इसको हम चेक करेंगे कि हमारी दाल अच्छे से फिटी कि नहीं। तो इसके लिए हमने एक बाउल में पानी ले लिया है। पानी में इसको डालकर देखते हैं, यदि ये ऊपर आ रहा है, ऊपर तैर रही है, तो ये हमारी सब्ज़ी जब हम इसकी बनाएंगे बरी की तो ये अच्छे से उबलेंगी। यदि अच्छे से नहीं ये फिटेगी तो हमारी बरी अच्छे से नहीं उबलेंगी जब हम इसकी सब्ज़ी बनाएंगे तो। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप इसको अच्छे से फेंटें। और इसको फेंटने के बाद इसकी हम छोटी-छोटी सी बरी बना लेते हैं। छोटी बड़ी जिस भी साइज़ की बनाना चाहते हैं वैसे बना लें। इसको हमें कपड़े में नहीं देनी है, प्लास्टिक की सीट में हम इसकी बरी देंगे। तो इसकी हम बरी बनाकर तैयार कर लेते हैं और इसको हम सूखने के लिए रख देते हैं। तो ये फ्रेंड्स, आप मूंग दाल की बरी को ज़रूर बनाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है इसकी सब्ज़ी। जल्दी ही मैं इसका वीडियो शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा? यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास फ्रेंड सर्किल में शेयर करना ना भूलें। तो हम जल्द ही मिलते हैं।